तो आज का पार्ट सच में बहुत ती ज़्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो पिछले पार्ट में हमने देखा था कि अंडर बर्ले कंट्रोलर की फाइट केंडल ड्रेगन से होती है जिसमें उन दोनों को ज़्यादा कुछ चोट नहीं लगती और मामना थंडा हो जा है तो उसे कहता है कि पूरी कल्टिवेशन कर लेते तो अराम से लोड़ पर जा सकते थे मगर अब वो लड़का नायली को कोई भी जवाब नहीं देता और आगे बढ़ता जाता है फिर इसके बाद नायली वहां आगे जाकर बैठ जाता है और अपनी कल्टिवेशन चालू क करने लगता है मगर तभी अचानक उसके रिंग में से लाइट निकलने लगती है और फिर एकदम से उसमें से बहुत पावर्फुल एनरजी निकलती है इस सब नायली पीछे को खिसक जाता है साथ ही वह थोड़ा शौक भी था इसके बाद आब वहां आता है और हम देखते ह है कि उसमें से भी बहुत तेज लाइट निकल रही थी और फिर जैसी अनरजी अभी निकली थी उससे करीब दस गुर्णा तेज एनरजी इस बार उस एक से निकली थी और इस करन नायली पिछली बार से और तो पीछे फीट जाता है साथ ही वहाँ पर गॉड़ेस यूयान बिन थी तो अब नायली उनसे कहता है कि इस एक में से ना जाने कैसी खतरनाक एनरजी निकल रही है पर अपको इस यूयान को भी इस बारे में कुछ नहीं पता था इसलिए अपनायली डिसाइड करता है कि वह इस एक को डिस्ट्रॉई कर देगा साथ ही वह कहता है कि मुझे इस एक को डिस्ट्रॉई कर सके लेकिन अब जब उसने फर्मिशन बना कर उस एक पर यूस किया तो अचानक उसकी वह अपने आप ही कम नहीं करती क्योंकि अब इसके लिए बहुत देर हो चुकी है और वह अंड़ा पूरी तरीके से ब्रेक करने को तयार है और इसके बाद एक बाद फिर अनर्जी रिलीज करता है और तूट जाता है अब अनर तूटने के बाद हमें उमीद थी कि हमें कोई खतरनाक ड्रेगन या फिर कोई भी खतरनाक चीज तो देखने मिलेगी लेकिन ऐसर नहीं होता क्योंकि उसमें से तो एक मामुली से और प्यारी सी बर्ड उसे मामुली नहीं खाल जा सकता ये आप आगे जान जाएंगे वैसे ये वर्ड साइज में भी कुछ बड़ी नहीं थी इसके बाद ये बर्ड सीधे ही नाईली के तरफ देखती है और तुरंद उसके पास जाकर उसके पैर से चिपक जाती है वैसे सच में ये देखने में बहुत ज़्यो लग रही है इसके बाद अब कोड़े स्यूइन नाईली से पूछती है कि है कि फिसे रसे तुम अपने साथ रखोगी सिस्थ पर नएली कहता है कि भले ही इसके पास बहुत ज़्यादा क्योप लेकिन ये बहुत जबास जाध चोटी है और वयप रखेगा इसलिए मुझे इसका ख्याल रखना होगा साथ ही अब नाइली वह यह भी कहता है कि वह पूरी कोशिश करेगा कि यह अपने पूरवजों कितरा ना बने और वह इसे अच्छी परवरिश देगा इसके बाद गॉर्ड के पास आती है और उसके सरपर हाथ फेड़ कर क इसलिए तुम्हें हमारी बात माननी होगी जिस पर वह तुरंत ही हां करती है लेकिन फिर वह चानक से गॉर्ड के स्कुर्ट को अपने चोट से खीच लेती है इसे सकर्ट कर टुकरा टुकरा उठना फट जाता है लेकिन यह लौपावर से बनी हुई है इसलिए इसे ठीक कर लेती है अब इस चीज़ के बाद को डिस से तुरंत पीछे आ जाती है और फिर गुस्से मनाईली से कहती है कि यह कितनी अजीब जानवर है इसे अभी मार दो लेकिन अभी नाईली कहता है कि अरे आप इस तो गरस समझ रही हो रसल आपकी ड्रस लोपावर से बनी है और यह अजिक तारिफ की ही थी कि तब ही वह बर्ट फिर से गॉल्डिस के पास जाती है और जंप करने लगती है साथ ही गॉल्डिस भी सबसे पहले अपना ड्रेस बचाती है यह दिखकर नाईली कहता है कि इसमें अब मैं कुछ नहीं कर सकता गॉल्डिस आपको लोपावर माली ड पार्ट में अपने साथ एक चेंजिंग रूम भी लेते लेते घुमेगी अब यह दोनों यहां बाते करी रही थी कि तभी वह बर्ट फिर फ्लोर की ब्लैक फ्लेम को फील कर लेती है क्योंकि अब यह वह उसी जगह पर खड़ी थी जहां पर सभी कल्टिवेटर करती है इसल कारण से वह उर्ट नहीं पा रही थी अब फिर वह कोशिश करती है और थोड़ी हवा में आती है और साथ ही अपनी पूरी पावर लगा लिए और उन ब्लैक फ्लेम को अब्ज़र्व करने के लिए जिसके बाद हम देखते हैं कि वह सारी ब्लैक फ्लेम से जगह पर आने तो अभी यह देखकर नाइली और गॉर्डिस व्यार बहुता शौक होती है जो कि उन्हें होना ही था साथ ही अब वो बर्ड अब इतनी गुल में टोल हो गई थी कि उससे चलते भी नहीं बन रहा था तो वह लुड़कते हुए नाइली के पास आती है और अभी नाइली कह आता है कि सच में यह बहुत खतरनाक है और मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा कि future में हम इसके साथ कैसे deal करेंगे मगर अब वो बर्ड नाइली के पाऊं के पास आ चुकी थी और इतनी क्यूट लग रही थी कि नाइली उसे देखकर कहता है कि कोई बात नहीं जो होगा देखा आएगा और अब इसके बाद हम आज आते हैं अंडरे वर्ड कंट्रोलर और बागी सभी मास्स के पास जो कि वो स्केंडल ड्रेगन वालीफाइट के जगह से वापस लॉट आए थे और अभी नाइली को ही देख रहे थी यहां पर वह सब्सक्राइब को देखकर उतनी जाद रही बलकि मुझे तो यह कोई स्प्रेट बीस लग रही है तो अभी सुनकर वो सब भी लोग शौक हो जाते हैं साथ ही शियाओ यूद भी थोरा शौक था बड़ा इसी के बाद यह पार्ट यह भी घतम हो जाता है लेकिन अब शायद आगे के पार्ट में जोदा मज़ा खिर के लो जाट आवे हैंगे हैंगे उेकिन एगाराई भी उनकर वाबया दो एक्ष ca उनकर को शक्ष के वाब। е क्म पी के धिलेकर वाब मिलेग報 ॉब्स के लिए अवरा आवे हैंगे हैंगे हैं वाचे हैंगे हैं ए्भ जाढ़न, जामें वे बीएवां वायाय।